हेलो गाइस, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना PENINSULAR RIVER SYSTEM का फर्स्ट पार्ट। इसमें बेसिकली हम क्या देखेंगे, इसमें हम देखेंगे अपनी वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स कौन-कौन सी थी। जैसे कि अभी हम सिर्फ बात कर रहे हैं वेस्ट फ्लोइंग रिवर की, इसीलिए मैंने इसे फर्स्ट पार्ट का नाम दिया है। सेकंड पार्ट में हम ईस्ट फ्लोइंग रिवर देखेंगे। तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर हमारी कौन-कौन सी है, फर्स्ट है नर्मदा एंड सेकंड है तापी। तो ये आपको दो रिवर दिख रही होंगी ये, ठीक है, नर्मदा और तापी, ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं जो कि बेसिकली अरेबियन सी की तरफ ड्रेन करती हैं। तो चलिए देखते हैं कि नर्मदा और तापी वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स में क्या-क्या और भी चीज़ें हमें पढ़नी हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो, सबसे पहले आते हैं नर्मदा रिवर सिस्टम पे। तो नर्मदा रिवर सिस्टम क्या है, सबसे पहले इसे समझते हैं। Narmada is the largest west flowing rivers of the peninsula. सबसे वेस्ट फ्लोइंग रिवर में सबसे बड़ी रिवर है ये पेनिनसुला की, ठीक है। वैसे पेनिनसुला की सबसे बड़ी रिवर कौन सी, गोदावरी, लेकिन वो ईस्ट फ्लोइंग है। ये वेस्ट फ्लोइंग है। Narmada is the largest west flowing river of the peninsular region, ठीक है, याद रहेगा ये। और ऐसा माना जाता है कि नर्मदा जो है गंगा से भी पुरानी है। Geologically Narmada is older than river Ganga. Narmada आप जानते हैं विंध्यास और सतपुरा के बीच में बहती है। अगर आप समझते हो ये अरावली है, ये विंध्यास है, ये सतपुरा है, तो इसके बीच में से बहती है क्या, आपकी नर्मदा रिवर। ये याद रखना है। नर्मदा का ओरिजिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नर्मदा कहाँ से ओरिजिनेट होती है, Amarkantak plateau, most important. Narmada का ओरिजिन कहाँ से होता है, Amarkantak hills in the Anuppur district of the eastern Madhya Pradesh है। Sorry, it is not Madhya Pradesh, it is Madhya Pradesh, ठीक है। तो अमरकंटक हिल्स में क्या आएगा, अमरकंटक हिल्स कहाँ है, ये मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। एक हिस्टोरिकल इवेंट भी इसका है कि पुलकेशिन टू ने डिफीट किया था हर्षवर्धन को on the banks of Narmada river. Pulakeshin two ने हर्षवर्धन को हराया था, जो कि ये पोस्ट गुप्तास के बाद की बात है। तो कहाँ पे हराया था, नर्मदा रिवर पे हराया था। और ऐसा माना जाता है कि नर्मदा रिवर डिवाइड करती थी नॉर्थ इंडिया को साउथ इंडिया से। नर्मदा रिवर डिवाइड करती थी नॉर्थ इंडिया को साउथ इंडिया से। तो ध्यान रखेंगे नर्मदा हमारी सबसे बड़ी रिवर है वेस्ट फ्लोइंग में। अगर आपसे पूछे पेनिनसुलर रीजन की सबसे बड़ी नदी कौन सी, तो गोदावरी। लेकिन अगर पूछे वेस्ट फ्लोइंग में कौन सी बड़ी है, तो नर्मदा, ठीक है। नर्मदा सबसे पुरानी है गंगा से भी। नर्मदा हमारी विंध्यास रेंज जो नॉर्थ और सतपुरा के बीच में बहती है, ये अरावली है, ये विंध्यास है, सतपुरा है, तो नर्मदा आपकी यहाँ से बहती है विंध्यास और सतपुरा के बीच में से। कहाँ से ओरिजिन होता है इसका, अमरकंटक प्लेट्यू। कहाँ पे ये, मध्य प्रदेश में अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और एक हिस्टोरिकल एविडेंस है कि पुलकेशिन टू ने हर्षवर्धन को हराया था on the banks of Narmada river, ठीक है, ये ध्यान रखना है।
अब देखो इसका ड्रेनेज बेसिन क्या होता है, मैंने आपको बताया था एक नदी बह रही है, ये उसकी ट्रिब्यूटरी है, ये ट्रिब्यूटरी, ये ट्रिब्यूटरी, ये ट्रिब्यूटरी, तो ये जितना एरिया कवर करती है that is its drainage basin. तो ड्रेनेज बेसिन इसका क्या है, इट कवर्स क्या क्या, एमपी में 82% इसका पानी मिलता है, गुजरात में 12% वाटर मिलता है, महाराष्ट्र में 4% और छत्तीसगढ़ में 2%। ठीक है, ध्यान रहेगा ये, आप जोड़ेंगे तो टोटल 100% आएगा। तो ड्रेनेज बेसिन क्या है, एमपी 82%, गुजरात 12%, महाराष्ट्र 4% और छत्तीसगढ़ 2%। ठीक है, तो ये ड्रेनेज बेसिन है इसका। इस ड्रेनेज बेसिन कवर इतनी चीज़ें कवर करता है। सबसे बड़ा आइलैंड अगर यहाँ पे कोई है तो वो है उस नदी पे Aliabet island. Aliabet is the largest island जिस पे नर्मदा रिवर हमारी लोकेटेड है। अब रिवर जब ये नीचे की तरफ आती है, आप लास्ट लाइन पढ़ो, the river slopes down near Jabalpur where it forms the Dhuandhar fall. वहाँ पे धुआंधार फॉल बनता है, मार्बल रॉक्स है जहाँ पे ये जबलपुर के आसपास से निकलती, तो उस फॉल को क्या बोलते हैं, धुआंधार फॉल। कपिल धारा फॉल, धुआंधार फॉल, ये दोनों याद रखने हैं नर्मदा रिवर पे। कपिल जी धुआंधार बैटिंग करते हैं, कहाँ करते हैं, नर्मदा नदी के किनारे। ऐसे भी आप याद कर सकते हो इसको, ठीक है। <clears throat> पुराण में अगर हम बात करें या बहुत पुराने ज़माने की बात करें तो इसको रीवा नदी के नाम से भी जाना जाता है। इन पुराण, ए एम नहीं आएगा, in Purana it has been mentioned as Rewa river, तो रीवा नदी भी इसे कहते हैं, ठीक है। इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से। Right bank tributary of Narmada river are Hiran, Orsang, Uri and Kolar. Hiran, Orsang, Uri and Kolar. और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी इसी कौन कौन सी हो गई, तवा हो गई, बंजर हो गई, शेर हो गई, शंकर हो गई। ये ऐसी कौन सी हो गई, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई। और राइट बैंक कौन सी हो गई, हिरान, ओरसांग, उरी एंड कोलार। और आपकी लेफ्ट बैंक तवा, बंजर, शेर और शंकर ट्रिब्यूटरीज। सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी नर्मदा रिवर कौन सी है, तवा रिवर, जिस पर तवा डैम बना हुआ है। तो Tawa river is the largest tributary of Narmada river. और इस पर बहुत सारे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी, जैसे इंदिरा सागर डैम है, सरदार सरोवर डैम है, महेश्वर डैम है, एक ओमकारेश्वर डैम है, ऐसे बहुत सारे हाइड्रो पावर इस पे प्रोजेक्ट्स हैं इस नदी के ऊपर। और धूपगढ़ हाईएस्ट पॉइंट का है, हाईएस्ट पॉइंट है पचमढ़ी पे। Dhupgarh is the near Pachmarhi is the highest point of Narmada basin. तो धूपगढ़ की जो पहाड़ियां हैं वो सबसे हाईएस्ट पॉइंट है नर्मदा बेसिन के ऊपर, ठीक है, क्लियर रहेगा ये। पुराण में इसे रीवा नदी बोलते थे, ये ध्यान रखना भैया इंपॉर्टेंट है। और शेर बहुत इंपॉर्टेंट है, शेर नदी किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो आंसर इज नर्मदा रिवर। ये सब चीज़ें याद रखनी है। Tawa river is largest tributary of Narmada river, ये सब भूलना नहीं है।
नेक्स्ट आता है हमारा Tapi river system. Tapi river हम सब जानते हैं, तापी रिवर का ओरिजिन हुआ है कहाँ? बेतुल से। Betul for district in MP, Betul से ओरिजिन हुआ है। और तापी में वहाँ पर मुल्ताई एक जगह है, मुल्ताई, मुल्ताई के रिजर्व फॉरेस्ट है, वहाँ से इसका ओरिजिन हुआ है। मुल्ताई बेतुल के अंदर ही आता है। इसकी total length seven to four kilometres है, ठीक है। इसका ड्रेनेज बेसिन एमपी, महाराष्ट्र और गुजरात कवर करता है, छत्तीसगढ़ कवर नहीं करता। एमपी, महाराष्ट्र और गुजरात कवर करता है, छत्तीसगढ़ कवर नहीं करता। और तापी रिवर ड्रेन करती है इनटू गल्फ ऑफ खंबाट में। ये आपको याद रखना है कि तापी रिवर कहाँ फ्लो करती है, इन गल्फ ऑफ खंबाट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गल्फ ऑफ खंबाट से ही वो वापस अरेबियन सी में मिल जाएगी, वो बात सही है। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे तापी रिवर कहाँ आपकी ड्रेन करती है, तो आपको याद रखना है it drains into Gulf of Khambhat. Most important है ये, गल्फ ऑफ खंबाट कहाँ है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं, आपने गुजरात का अगर मैप देखा हो, इस टाइप से कुछ है ये ऐसे, ठीक है, ये इस टाइप से है, तो गल्फ ऑफ खंबाट आपका कहाँ पे है? क्या गल्फ ऑफ खंबाट यहाँ पे है या गल्फ ऑफ खंबाट यहाँ पे है? तो हमें याद रखना है हमेशा गल्फ ऑफ खंबाट यहाँ पे है, नीचे की तरफ। ये कच्छ है, this is Kutch, this is Khambhat, ठीक है, ध्यान रहेगा, भूलना नहीं है बिल्कुल भी। गल्फ ऑफ खंबाट कहाँ पे है और गल्फ ऑफ कच्छ कहाँ पे है, ठीक है। तो ये हो गया आपका gulf of Khambhat, sorry gulf of Kutch, और ये हो गया आपका गल्फ ऑफ खंबाट। तो तापी रिवर कहाँ ड्रेन करती है? गल्फ ऑफ खंबाट में ड्रेन करती है, और गल्फ ऑफ खंबाट से वो अरेबियन सी में जाती है। अब देखो तापी बेसिन को बाउंड करता है Satpura in the north, Mahadev hills on the east, Ajanta range and Satmala in the south and Arabian Sea on the west. ये याद रखने हैं आपको। और ट्रिब्यूटरी तापी नदी कौन कौन सी? सुखी है, गोमाई है, गिरना है, पूर्णा है। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, गिरना पूर्णा। गिरना पूर्णा नदियां किसकी ट्रिब्यूटरी हैं? आंसर इज तापी रिवर, ठीक है, याद रहेगा ये। अब कुछ इस पे डैम बने हुए हैं, जैसे सबसे इंपॉर्टेंट डैम ये है जो पूछा ही जाता है, उकई डैम याद रखना है। उकई डैम गुजरात में है, उकई डैम गुजरात में है, हथनूर डैम महाराष्ट्र में है, गिरना डैम भी महाराष्ट्र में है और उकई डैम गुजरात में है। तो आज हमने आपकी नर्मदा और तापी रिवर का ड्रेनेज बेसिन कौन सी कहाँ पे लोकेटेड है, किसका ओरिजिन कहाँ से है, और हिस्टोरिकल हमने इसका हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस भी देखी थी नर्मदा की, कि भैया ये इस नॉर्दर्न और सदर्न पोर्शन को डिवाइड करती थी, ठीक है। ऐसे ही इसका पूरा ड्रेनेज बेसिन है। एलियाबेट आइलैंड याद रखना है, नर्मदा रिवर पे है। धुआंधार फॉल और कपिल धारा फॉल याद रखने हैं, again very important. Dhuandhar fall and Kapil Dhara fall कहाँ कहाँ है, बहुत इंपॉर्टेंट, दोनों नर्मदा नदी बने हुए हैं। और पुराण में इसे रीवा नदी बोलते थे। Again very important, Sardar Sarovar dam बहुत आता है, पूछा भी जाता है सरदार सरोवर डैम कहाँ लोकेटेड है, नर्मदा नदी पे लोकेटेड है। कौन सा हाईएस्ट पॉइंट है यहाँ पे? धूपगढ़ हाईएस्ट पॉइंट है।
ठीक है, तापी में हमें सिर्फ ये एक बात ये इंपॉर्टेंट याद रखनी कि तापी ड्रेन करती है गल्फ ऑफ खंबाट में। ठीक है, गल्फ ऑफ खंबाट में इसका ओरिजिन बैतूल से हुआ है। बैतूल में भी कहाँ से, बैतूल में मुल्ताई रिजर्व फॉरेस्ट है, वहां से हुआ है। आई होप आपको दोनों रिवर सिस्टम वेस्ट फ्लोइंग के क्लियर हो गए। और उकई डैम गुजरात, उकई डैम परियोजना जो है वो तापी नदी के किनारे है। ठीक, वीडियो को do like share and subscribe. ठीक है, और वीडियो को इसी तरह एंजॉय करिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। Okay, thank you very much.